ए की कैपिटल है फिफ्टी फोर थाउजेंड, बी की कैपिटल है रुपीज़ थर्टी सिक्स थाउजेंड। इन्होंने सी को नया partner बनाया वन थर्ड शेयर के लिए और सी जो है वो प्रोपोर्शनेट कैपिटल लेकर आया इनटू द बिजनेस. आपको बताना है सी कितनी कैपिटल लेकर आया है। ठीक है बच्चों, तो क्वेश्चन तो ये है, अब इसका सॉल्यूशन समझ लीजिए कैसे आएगा। आपको वैसे ऑप्शंस गिवन है, इन्हीं ऑप्शंस में से कोई एक आपका सही आंसर है, आपको उस सही आंसर को टिक करना है। ठीक है, लेकिन उसके लिए पहले आपको ये सॉल्व करना होगा और सॉल्व करके देखना है कि क्या सही आंसर है, देन आपको उसको टिक करना है। ठीक है बच्चों, तो आइए देखते हैं सही आंसर कैसे निकलेगा और सही आंसर है क्या। सबसे पहले निकालिए बच्चों combined capital of A and B, यानी जो ए और बी की कैपिटल दे रखी है उनको जोड़ लीजिए, जोड़कर आया नाइन्टी थाउजेंड। फिर निकालिए बच्चों total capital of the new firm, उसको निकालने के लिए जो ए और बी की कंबाइंड कैपिटल आई थी, ठीक है बच्चों, नाइन्टी थाउजेंड, उसको रिमेनिंग शेयर के रेसिप्रोकल से मल्टीप्लाई कर दीजिए, इससे total capital of the new firm आ जाएगी। रिमेनिंग शेयर है आपका one minus new partner share, यानी one minus one by three, तो रिमेनिंग शेयर हो गया टू बाई थ्री, उसका रेसिप्रोकल हो गया थ्री बाई टू, तो टोटल कैपिटल आपकी आ गई one lakh thirty five thousand. और अब सी के कैपिटल निकालनी है तो इस one lakh thirty five thousand को सी के शेयर से मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो बच्चों सी की कैपिटल आ गई, जो total capital of the new firm है जो कि one lakh thirty five thousand है, उसको सी के शेयर से मल्टीप्लाई कर दिया गया, तो one lakh thirty five thousand into one by three, तो इससे सी के हिस्से की कैपिटल आ गई रुपीज़ फोर्टी फाइव थाउजेंड, जो कि हमारे ऑप्शन बी में दिया हुआ है। तो इसका मतलब और option B is the correct option. ठीक है बच्चों, तो option B is the right answer. Clear बच्चों?